गुना करें। प्रश्न पाँच, तो प्रश्न पाँच का क आठ दशमलव तीन शून्य रुपया गुना चार, तो आठ दशमलव तीन शून्य रुपया को चार से गुना करना है, तो शून्य गुना चार शून्य हो गया, चार तिया बारह, चार तिया बारह। अब देखिए दशमलव देंगे यहाँ पे, चार तिया बारह, हाथ में रहा एक, आठ चौक बत्तीस, एक तैतीस, यानी तैंतीस दशमलव दो शून्य रुपया इसका उत्तर आएगा। ख, ख में है बारह दशमलव चार पाँच रुपया गुना चार, बारह दशमलव चार पाँच रुपया गुना चार, तो यहाँ पे रुपया लिख लेंगे। पाँच चौक बीस, हाथ में रहा दो, चार चौक सोलह, दो अठारह, हाथ में रहा एक, चार दूना आठ एक नौ, चार गुना एक चार, तो इसका उत्तर आएगा उनचास दशमलव आठ शून्य रुपया, यानी बारह दशमलव चार पाँच रुपया को चार से गुना करने पे कितना आएगा, उनचास दशमलव आठ शून्य रुपया। ग, तो ग में है अठारह दशमलव सात पाँच रुपया, तो इसको छः से गुना करना है, तो यहाँ पे रुपया लिख लेंगे। छः पचे तीस, देखिए गुना करेंगे, छः पचे तीस, हाथ में रहा तीन, सात छः बयालीस, तीन पैंतालीस, हाथ में रहा चार, अब दशमलव दे देंगे। आठ छक, देखिए आठ से गुना करने के पहले यहाँ पे दशमलव दे देंगे क्योंकि यहाँ पे दशमलव है। आठ छक अड़तालीस और चार इधर से पैंचा आ रहा था तो अड़तालीस चार बावन, हाथ में रहा पाँच, छः गुना एक छः, छः पाँच ग्यारह, तो इसका उत्तर आ गया एक सौ बारह दशमलव पाँच शून्य रुपया। प्रश्न छः, प्रश्न छः का क, आठ रुपया, आठ रुपया दस पैसा, देखिए आठ रुपया दस पैसा गुना तीन, आठ रुपया दस पैसा को तीन से गुना करना है, तो आठ रुपया दस पैसा को तीन से गुना करना है, तो देखिए आठ रुपया दस पैसा बराबर कितना होगा, तो इसको हम लिख लेंगे आठ दशमलव एक शून्य रुपया। ठीक है, तीन से गुना करना है। तो देखिए आठ रुपया दस पैसा है, दस पैसा है, तो रुपया और पैसा के बीच में दशमलव दे देंगे तो ये रुपया में हो जाएगा, यानी आठ दशमलव दस, आठ दशमलव एक शून्य रुपया। तो आठ रुपया है, दस पैसा है, ठीक है, तो इसको हम दशमलव के रूप में बदल देंगे, बस बीच में दशमलव लगा देंगे, यानी आठ दशमलव एक शून्य रुपया। अब देखिए इसको गुना कर देंगे तो शून्य गुना तीन शून्य, तीन गुना एक तीन, अब दशमलव देंगे आठ तिया चौबीस, यानी इसका उत्तर हो जाएगा चौबीस दशमलव तीन शून्य रुपया। ख, ख में है पाँच रुपया साठ पैसा, पाँच रुपया साठ पैसा गुना चार, पाँच रुपया साठ पैसा गुना चार, तो इसको हम लिख लेंगे। देखिए पाँच रुपया साठ पैसा को हम लिख लेंगे पाँच दशमलव छः शून्य रुपया, यानी रुपया और पैसा के बीच में दशमलव दे देंगे, फिर चार से गुना करेंगे, शून्य गुना चार शून्य, छः चौक चौबीस, हाथ में रहा दो, पाँच चौक बीस, दो बाईस, यानी कितना आ गया बाईस दशमलव चार शून्य रुपया। तो पाँच रुपया साठ पैसा को पहले दशमलव में लिख लेंगे, यानी रुपया और पैसा जो भी है उसके बीच में दशमलव दे देंगे, यानी पाँच रुपया है तो पाँच दशमलव छः शून्य रुपया लिख लेंगे, पाँच रुपया साठ पैसा को, और फिर चार से गुना कर लेंगे। ग, पंद्रह रुपया तीस पैसा गुना आठ, पंद्रह रुपया तीस पैसा को आठ से गुना करना है, तो इसको हम लिख लेंगे पंद्रह दशमलव तीन शून्य रुपया। देखिए पंद्रह रुपया तीस पैसा को दशमलव के रूप में हो जाएगा पंद्रह दशमलव तीन शून्य रुपया, यानी बीच में दशमलव दे देंगे रुपया और पैसा के बीच में, यानी पंद्रह के बाद तो पंद्रह दशमलव तीन शून्य रुपया हो जाएगा। आठ से गुना करना है तो यहाँ पे आठ लिखेंगे, यहाँ पे गुना का चिन्ह देंगे, ये रुपया में आएगा, तो शून्य गुना आठ शून्य, आठ तिया चौबीस। अब देखिए दशमलव है तो दशमलव देंगे, आठ तिया चौबीस यानी हाथ में रहा दो, आठ बचे चालीस, दो बयालीस, हाथ में रहा चार, आठ गुना एक आठ, आठ चार बारह, यानी एक सौ बाईस दशमलव चार शून्य रुपया।
घ अठारह दशमलव चार पाँच रुपया गुना छः, यानी छः से गुना करना है, ठीक है। तो इसको हम लिख लेंगे अठारह दशमलव चार पाँच गुना छः, इस तरह से ये रुपया में है। तो देखिए छः पच्चे तीस, हाथ में रहा तीन, छः चौक चौबीस, तीन सत्ताईस, हाथ में रहा दो, अब दशमलव देंगे, आठ छः अड़तालीस, दो पचास, हाथ में रहा पाँच, छः गुना एक छः, छः पाँच ग्यारह, तो कितना हो गया एक सौ दस दशमलव सात सात शून्य रुपया, एक सौ दस दशमलव सात शून्य रुपया।